नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे AlokIndustries के बारे में। गाइज, Alok Industries के साथ साथ ऐसा कुछ शेयर था जो कभी बीस रुपया, पंद्रह रुपया और पाँच रुपये का आसपास में मिला करता था, ठीक Alok Industries की तरह ही। और आज वो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़, कोई फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ और कोई टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास पहुँच चुका है और काफ़ी अच्छा शेयर है वो भी। और Alok Industries तो जैसे कि आपको पता है ये एक अच्छे कंपनी का हाथ पर है। तो गाइज, अगर बात कहने का बोले तो Alok Industries भी कहीं कम नहीं है वो सबसे। ये भी करीब तीन रुपया से सिक्सटी वन रुपीज़ के आसपास मूवमेंट दिखाया था। हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोग इसमें प्रॉफिट निकाले होंगे या फिर काफ़ी सारे लोग फोर्टी या फिफ्टी रुपीज़ के आसपास खरीद के फिर फंस गए होंगे, जो कि आपका अभी होल्डिंग में पड़ा हुआ है, चाहे वो दो से तीन लाख रुपया, चार लाख रुपया, जितना भी है वो है। उससे पहले गाइज आप यहाँ पर चार्ट को देख सकते हैं Alok Industries का। अगर आप यहाँ पर फाइव डे का चार्ट देखें तो फाइव डे का चार्ट देख सकते हैं Alok Industries अचानक आया था अठारह रुपया और उसी समय हम आपको एक वीडियो बना के बताए थे कि आपको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। इसमें जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें डबल सपोर्ट लिया है और अप मूवमेंट का ही संभावना है। और उसी तरह से फिर से ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू रुपीज़ को टच किया था, उसके बाद फिर अभी कंसोलिडेट दे रहा है। गाइस, जैसे कि आपको सबको पता है कि Alok Industries एक अच्छे कंपनी के हाथ पर है जो कि रिलायंस का हैंडओवर पर है, वही उसको ओवरटेक कर रहा है। और जिस तरह से अभी रिजल्ट क्वार्टर पर क्वार्टर बहुत गंदा रिजल्ट दिया है, उस हिसाब से Alok Industries का अभी भी सबका आंख में एक नई उम्मीद जगी हुई है और ये है कि Alok Industries फिर से एक अच्छा रिजल्ट देगा, क्योंकि इसका मैनेजमेंट और जैसे कि हम आपको अपने पिछले वीडियो में बताए थे कि Alok Industries का जो लोन है वो बहुत कम हो चुका है और लोन करीब बहुत ज़्यादा था एक साल पहले और क्वार्टर पर क्वार्टर इसका लोन कम होते ही जा रहा है। अगर आप चाहते हैं तो आप मेरे पिछले वीडियो को जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अभी अभी दैनिक भास्कर एक आर्टिकल को पोस्ट किया है जिसमें कि कुछ शेयर है जो Alok Industries की तरह ही कभी पंद्रह, दस और पाँच रुपया में पड़ा हुआ था और अचानक से इसमें बहुत ही खतरनाक तेज़ी देखने को मिला। सबसे पहले यहाँ पर Alok Industries का जिक्र किया है, जैसे कि ये पाँच से सिक्सटी वन पर एक मूवमेंट लगाया था सिक्सटी वन तक, और इस समय काफ़ी सारे लोग ये जगह पर प्रॉफिट बुक करा है। और ये पाँच नहीं था, ये करीब दो रुपया था, दो रुपया से गया था सिक्सटी वन पर। उसके बाद और एक जैसे कंपनी है Ruchi Soya, जो कि आपको पता है ये तीन साल पहले ही चौदह रुपया दस रुपया में इसको हम भी देखे थे और अचानक से ये पंद्रह सौ रुपया के अप मूवमेंट लगाया है और अभी फिर से बारह सौ रुपया में ही चल गया है। उसके बाद एक कंपनी है जिसका नाम है बाफना Farma। ये बाफना Farma जो है ये कभी दस रुपया पर था, फिर अचानक से एक ऐसे तेज़ी बनाया जिसमें कि दो सौ रुपया के आसपास पहुंच गया। उसके बाद एक शेयर है उसका आपका दिमाग ख़राब हो जाएगा देख के। अगर आप इस शेयर को देखें, ये भी एक Farma कंपनी है, अगर इसको देखें तो आप देख सकते हैं अठारह अठारह रुपया से सीधा छब्बीस सौ रुपया के आसपास पहुंच गया, सोच रहे हैं सत्ताईस सौ रुपया। तो ये जो गया है ये दो से तीन साल में नहीं गया, इसको जाने में टाइम लगा है। और जो लोग पेशेंस के साथ इसको होल्ड करके रखा है वही लोग आज यहाँ तक पहुँच पाया है अपना पूरा शेयर के शेयर को लेकर। हमको तो लगता है कि एक परसेंट लोग ही होगा जो कि अठारह रुपया पर ख़रीदा होगा और पेशेंस के साथ होल्ड करके रखा है, और आज उसका वैल्यू जो है पर शेयर का अट्ठाईस सौ रुपया करीब सत्ताईस सौ रुपये के आसपास पहुंच चुका है।
तो मेरा कहने का मतलब यह है कि हो सकता है कभी Alok Industries में भी इस तरह का मूवमेंट देखने को मिले, क्योंकि यह कंपनी पूरा टेक्सटाइल एक इंडस्ट्री है और ये टेक्सटाइल इंडस्ट्री हर तरह का मतलब सामान बनाता है और इसको एक्सपोर्ट भी करता है, जो कि आने वाले दिनों में हो सकता है कि इसका और भी ट्रेड और एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ जाए। तो उससे क्या है कि एक शानदार तेज़ी देखने को मिले, जैसे कि आप में से काफ़ी सारे लोग जानकारी होगा इसके बारे में, Ruchi Soya के बारे में। अगर आप Ruchi Soya का देखें तो ये मतलब दवा का कंपनी है और इस कंपनी का कितना फीसदी, इतना फीसदी करीब से हम पर बढ़ोतरी देखने को मिला और इसका जो मार्केट कैप है 350 करोड़ के आसपास है और इसका जो शेयर है वो दस रुपया से किस तरह से पंद्रह सौ रुपया गया तो आपको भी पता है और बहुत कम समय के अंदर गया था और किसी को मतलब ये उम्मीद भी नहीं था कि पंद्रह सौ रुपया चल जाएगा। तो ये मार्केट है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कि ऊपर का शेयर नीचे गिर जाए और नीचे का शेयर ऊपर चल जाए। गाइस Alok Industries को जब से रिलायंस ने हैंडओवर किया उसके बाद आप देख सकते हैं इसको तेज़ी से किस तरह का इसका सेल में इंक्रीज देखने को मिल रहा है। तेज़ी से देखिए अब किस तरह से यहाँ पर बढ़ रहा है इस जगह पर जो इसका सेल है और टोटल इनकम भी इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है। और अगर रिवेन्यू के बारे में बात करें तो रिवेन्यू इसका उतना भी अच्छा नहीं है जिस तरह का 2017 में था। आप देख सकते हैं 2017 में कितना ज़्यादा इसका रिवेन्यू था और उस हिसाब से इसमें अचानक से एक मतलब लो लगाया है इसका रेवेन्यू में और अभी फिर से थोड़ा थोड़ा करके अप मूवमेंट की ओर जा रहा है इस तरह से यू टर्न। तो हो सकता है अगर रिवेन्यू इसका इस तरह का कंपेयर में हुआ तो इसमें किसी भी तरह का तेज़ी देखेंगे Alok Industries में फ्यूचर में। और सबसे बड़ा बात तो यह है कि सबका दिमाग में यही सेट है कि Alok Industries जो है अब रिलायंस इसको चला रहा है, जिससे कि आने वाले दिनों में हो सकता है Alok Industries का अच्छा मूवमेंट दिखाए सबको। अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देख सकते हैं Alok Industries का किस तरह से का शेयर होल्डिंग पैटर्न है। इसके बाद जैसे कि प्रमोटर के पास 75% का शेयर रखा हो अभी भी, और बाकी सब तो ये सब जो कि हम आपको पहले ही बताए हैं Alok Industries को लेकर। और अगर दूसरा तरफ हम देखें Alok Industries का तो यहाँ पर अभी तक किसी भी तरह का कोई भी न्यूज़ नहीं आया है, जो कि 26 अप्रैल को दिया था, वही इसका जो रिजल्ट है वो शाम का शाम ऑडिट कर दिया गया है और इसमें बताया गया था जो रिजल्ट आने वाला था वो हो सकता है दबा के दूसरा रिजल्ट दिखा दिया है। और डिविडेंड अगर आप इसका देखें तो इसका डिविडेंड 2013 तक लास्ट दिया है, उसके बाद इसमें किसी भी तरह का डिविडेंड का अनाउंसमेंट नहीं किया है। उसके बाद इस कंपनी में बहुत घाटा घाटा में चल रहा था बैंक में लोन के वजह से। तो अब हो सकता है इसमें कि कुछ भी तरह का मूवमेंट बने एक दो साल में। तो गाइज ये बात यह है कि ये मार्केट है, आप जितना दिन तक इसमें टॉलरेट करके रह पाओगे आप ही को फ़ायदा है और उस तरह से आप ही को इसमें फ़ायदा मिलेगा और आने जाने वाले दिन में जो है आप अच्छा प्रॉफिट निकाल सकते हैं Alok Industries से। गाइज जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखें तो काफ़ी सारे लोगों का राय है आलोक मतलब मनी कंट्रोल में, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई कोई बता रहा है कि Alok Industries सात सौ रुपया चल जाएगा तीन से दो साल के अंदर। कोई कोई बोल रहा है कि एच डी एफ सी ये सब जो है बहुत ही बड़ा बिग टारगेट दिया है Alok Industries का। तो इसमें बात की बात है, सब अलग अलग टारगेट दे रहा है यहाँ पर। कोई कोई बोल रहा है कि Alok Industries खरीद लो, कोई फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ चल जाएगा। तो अपना अपना सब कुछ राय बता रहा है Alok Industries में। पर गाइस मेरा कहना यह है कि अगर आप Alok Industries को लिए हैं तो आप आराम से अभी सीट बेल्ट बांध कर रखिए। इसमें जब भी किसी भी तरह का अच्छा एक न्यूज आएगा, एक बार अपर सर्किट लगने के बाद ये खुलने का संभावना नहीं है। अगर आप यहाँ पर देखें Alok Industries का प्राइस और वॉल्यूम, तो इसमें देख सकते हैं वॉल्यूम में कुछ भी ज़्यादा तरह का चेंजेस नहीं देखने को मिला है, बहुत ही कम इसमें चेंजेस है। जो कि अगर आप यहाँ देखें तो जो थ्री ईयर में इसमें करीब इतना ज़्यादा के परसेंटेज में एक वॉल्यूम अचानक से दिखा था, उसके बाद इसमें सब प्रॉफिट बुक किया है रिटेलर सब। और सबसे अधिक तो प्रॉफिट यहाँ पर प्रोमोटर का हुआ है, क्योंकि सेवेंटी फाइव परसेंट कब्जा है प्रोमोटर का Alok Industries में। और अगर Alok Industries एक अच्छा मूवमेंट लगाता है करीब एक हज़ार रुपया या फिर इसका ऊपर करीब तीन से चार साल के अंदर, तो सबसे अधिक प्रॉफिट होगा प्रोमोटर का, क्योंकि प्रोमोटर का इसमें काफ़ी ज़्यादा शेयर है। और उस समय तक हो सकता है प्रोमोटर किसी को सेल भी कर सकता है अपना शेयर। गाइस आप जैसे कि हमारे बी एस सी के साइड में देख सकते हैं Alok Industries में जो उसका सर्किट लेवल हम जो थंबनेल में बताए हैं वो भी बीस परसेंट के आसपास ही, इसमें किसी भी तरह का चेंजेस नहीं किया गया है। और ये दो तीन महीना पहले ही इसको इस तरह का एक ट्वेंटी परसेंट का सर्किट बनाया गया था और तब से अभी तक एक बार भी अपर सर्किट नहीं लगा है। हो सकता है मंडे में कुछ एक मोमेंट देखने को मिले, पर इसमें जैसे कि जितना उम्मीद लग रहा है इसमें कि वेट करना ही यहाँ पर उचित है, क्योंकि अभी तक किसी भी तरह का मूवमेंट नहीं देखने को मिल रहा है। और दूसरा तरफ आप देखें तो आप यहाँ पर आज देख सकते हैं आज का डिलीवरी पर्सन हर रोज़ करीब साठ परसेंट और सात परसेंट सत्तर परसेंट के आसपास यहाँ पर डिलीवरी पर्सन दे रहा है Alok Industries का। और N S C, N S C के साइड में तो अलग है, और बी एस सी के साइड में अगर आप देखें तो इसमें ट्रेड जो क्वांटिटी है छः लाख नब्बे हज़ार शेयर का ट्रेडिंग हुआ है आज के मतलब N S B S C का मार्केट पर। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आप अभी भी ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और आपको इस वीडियो को लेकर क्या राय है आप कमेंट पे जरूर बताइएगा। I hope you like this video. Thank you.